मेरा नाम सुशिल संदीब जोशी है मुझे नीट 2021 में 611 स्कोर किया है आउट और 720 मैंने अपनी अपनी अड्मिशन GMC नाखपुर में लिए सुशिल जोशी यह हमारे दो साल पहली की बैच के विद्यारती का मतलब सनथ जोशी का यह सगा चोटा भाई और उसका बड़ा भाई जो है अभी GMC अकोला में पढ़ रहा है और सनथ के जैसा ही सुशिल भी बहुत क्यूरियस और बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज पुछने वाला एक अच्छा विद्यारती है इसने बहुत अच्छा प्रफॉर्मंस इस साल दिया है और अबाव 600 मार्क्स मिलवाए है सनथ की मम्मी का खास करके मैं विशेश अमिनंदन करना चाहता हूं क्योंकि बहुत पेशंस रख करके इन्होंने कंटिनियूसली हमारे साथ वारत करना चाहिए इसके लिए उसे आचिरवाद देता हूं मैंने अपनी 10 तक की स्टडी यह अत्माद पब्रिक स्कूल से कंप्रेट किये आफ्टर 10 मुझे 11 12 में नीट की प्रेशन के लिए एडवाइस मेरे बड़े भाई सुनद संदीप जोशे ने दिये जो मिक्स के स्टुवर्ण्स मेरे से एक कदम आगे हर चीज में उनका इंट्रक्षन टीचर से सब मुझ से आगे से लग रहे थे मुझे मैं अपनी मुम से बात किया कि मैं सब कर नहीं पाऊगा शायद मुझे से डर लग रहा था बट मेरे मम्मी और मेरे भाई ने मुझे फिर समझाया क कि अपना गोल अचीव कर सकता हूँ मेरे भाई ने खुद का एक्जामपल दिया कि अगर मैं पहले सी अगर रोज की पड़ा रोज करोगा हमेशा समय से काम करते रहोगा तो मैं अपना गोल अचीव कर सकता हूँ मुझे मेरे बड़े बाई ने ये भी बताया कि अगर सपोर्ट देगे, यहां के टीजर बहुत फ्रेंडली है, सपोर्टियो है, तुझे हर चीज के लिए इंकरेज करेगे, हमें बाहलाजी के लिए जोचसर थे, जो बहुत ही शान सबाव के थे, उनकी टीचिंग टेकनिक बहुत ही यूनिक थी, बच्चों को ऐसे पढ़ाते थे, एकदम इजी वे में पढ़ाते थे, निमोनिक्स का यूज करना, शौट ट्रिक्स, नीट में किस तर के कोश्चन साएगे, वो सब इतने इजी थू से बलते थे, कि दारेट माइंड में, मतलब उनके वर्ड्स दारेट माइंड में जाते थे, जोचसर से हम कुछ भी अपनी दिल की बाद शेयर कर से, अगर कुछ ऐसे पढ़ाई में, अगर डी मोटिवेट हो रहे हो है, या फिर कुछ आ नहीं रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हम खुलके उंको डाउट्स पुछ सकते, सर असे कभी मना नहीं करते कि अभी मेरा मूड नहीं है, सर कुछ नहीं जैसे अभी ऑनलाइन हो गया था सब, तो प्राइवेटली अगर सर को वाट्स अप पे अगर मैसेज करेगे, तो प्राइवेटली भी हम सर हमें तुरंत रिपलाई करते थे, सर को जबी भी टाइम मिलता था सर हमें हमारी डिफिकल्टी सॉल्द करते थे, नीट के साथ साथ 12 जो स्टेट बोर्ड की एक्जामस रहती है, उसके लिए भी हमें गाइड करते थे, कैसे पढ़ना चाहिए, स्टेट के भी कैसे पढ़ना चाहिए, स्टेट के भी कैसे पढ़ाई करने चाहिए, स्टेट के भी कैसे पढ़ाई करने चाहिए, स्टेट के भी कैसे पढ़ाई कर कि पहले सी जो कुछ भी करना है हमें वो पहले सी प्लान करना है तो मैं माइंड में पूरा अगले दिन का पूरा माइंड में रिकॉल करके रखता था कि मुझे अगले दिन क्या करना है यह सर की बात मुझे बहुत अच्छे लगती थी सर जब क्लास में आते थे सर अगर हमें क कुछ ऐसा बतते थे जिससे पड़ाई करने का मन होता था अगर कभी ones कमा रहे है तो जोफ शर देशपांड़ सर दोनों हमें ऐसा बतते थे कि पड़ाई करने का फिर मन होता था देशपान्ने सर की टीचिंग टेक्निक में सर senior day to day life के example एक्जांपल जरते थे इतने जोक्स पाुश करते थे खीम्राइश क तक असीर पढ़ा ही कभी सोनी सर बोज लगी नई से कोछ दिमांग अल्य कभी अकर सा जाता ही था था सर की पिरण में इत्त अच्छे से पड़ा है, Amit Sir और Sonny सर्षय। इत्तач करके मैं बहुत ही सथा करें कि मुझे पहलोगी नगता ता है, अगर मैं कमांड रखूगा, तो मैं आगे जाके फीजिक्स अच्छा रहेगा. फिजिक्स पर ज्यादा फोकस दरूँ और इसके लिए मुझे अमिज सर ने बहुत ज्यादा हेल्प किया मुझे ऐसा लगता है कि ऑनलाइन भी उतना ही बेनिफिशल ए स्टुनेंट्स के लिए जित्ता ही ओफ लाइन है एक दम से लॉकड़ाउन लग गया था उसके बाद में मिघ्ज ने अपना खुद का एक एप बनाया मिघ्ज कोचिंग मिघ्ज लाइफ एप उसके अंदर बहुत सारे फीचर्स थे कि हम हमारे हम जो डाउट्स पूछेगे जो भी वाच्च आपना डाउट्स पूछेगा वो सिफ टीचर्स देख सकता है कोई और नी देख सकता ज learn is to give more and more test अगर जित्ते हम test attempt करेगे उत्ता हमें उत्ता याद आते जाएगा उत्ते हमारे दिवाग में questions उत्ते answers दिमाग में बैठते जाएगे कैसे हमें attempt करना चाहिए और mix के खासियात है कि mix में test बहुत होते हैं अलग-अलग type के test होते हैं जैसे Sunday to Sunday SSPCB, month के ending में major test होती थ जब से हम mix में entered होए और तब से लेकर तो एक दिन mix test के एक दिन पहले तक चित्ता पढ़ाया है सब के सब आता था वो month के ending test में test series, last में जो test series होई है वो भी बहुत NCRT based है थी थी वो सारी के सारी test जो full concept based है थी अगर after the test discussion होता था test का जिसके अदर हम हमारे doubts जो हमें question नही है उस question को हम और simplify method में और short method में हम कैसे solve कर सकते है वो भी हमें पता चलता था साथ ही साथ में हमें teachers ने यह भी बाता है कि हमें हमारी fault book में हमारा जो भी टेस्ट में wrong हो रहा है वो उसके नोट डाउन उसके अदर मतलब short में हम लिखे हमारे क्या गल्ती हो रही है हमने क्या mistake किये और साथ में उस question को कैसे solve करना चाहिए अगर अगर short method होगी उसकी कुछ तो short method बाजू में लिख सकते है और जब next test रहेगी तो हम next test को appear करने से पहले उसको एक short view मार ले कि मतलब क्या क्या हमारी last test में क्या गल्ती होई थी सारे questions एक बार अगर हम देख लेगे पूरी नजर उतार लेगे तो हमें उस test में beneficial रहा क्योंकि नीट में questions repeat होते है जो और इस नीट 2021 में मैंने देखा है कि maximum questions मतलब maximum questions हमारे टेस्ट के same to same questions डारेक नीट 2021 में आये थे मिक्स के level of questions same to same डीट के लेवल जितते रहते थे फुल NCIT बेस्ट टेस्ट रहती थी फुल कंसेट बेस्ट टेस्ट रहती थी जिससे कि अगर एक बार पेपर सॉल कर दिया तो मतलब कंसेप्ट आपका पूरा clear हो जाएगा अगर जिसका concept clear है तो उसके लिए टेस्ट बहुत बच्चे मुझे लाइब्राइबरेंमेट बूच्छे करना धिखल कोडिके रहता था है तो मॉछे मुझे पडमे ॠ brushes के साथ मेरे फैमिली ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है मेरे प्रण स्मेराफी मेरे धादी मेरे दादी से लेकर मेरे छोटे भाई तक मुझे सब अबने सपोर्ट किया है, कैसे ना कैसे मुझे मेरे पड़ास में कॉंट्रिवूट किया है, जब भी मुझे कम मार्स आते तो मुझे मेरे पैरेंट्स नहीं वह लग कभी दाटा नहीं कि तुझे मार्स कैसे कमारें, स्टार्टिंग में मुझे से में डी मोटिवेट रहता था क कि मुझे मार्क्स क्यों का आ रहे, बट मेरे पैरेंट्स बोलते थे कि तु कर सकता है, मेरे भड़े भाई मुझे इत्ता मोटिवेट कर दे इत्ते पोजिटिव फोड़ बोलते थे, और मुझे एंकरेज करते थे, कि तु अपने जो दिल की बाते वह तेरे टीजर के साथ शेय मुझे अभी एसे लगा लास्ट के बालाजी के कुछ जैसे चैप्टर से जिसको फुल उसे पूरा रटना पड़ता था तो उसके लिए मैंने जैसे अपने छोटे भाई के हेल्प ली थी उसके अंदर मैंने एक बुक पे जो भी मेन पॉंट मतलब जो याद करने के जैसे किते नाशनल पार्क से किते होट्सपोट इंडिया में और जैसे नंबरिंग वाले कोश्चंस थे सबके सब मैंने वो एक बुक पे लिख लिए था और वो बुक मैंने अपने भाई को दी थी और जब मैं ब्रेक लेता था खाने के लिए था ता या तो उत्ती देर में मेरा छोट कर रहा है मैंदो के यहां टोच में कि कि गर लुक क्र यह सैस्टे संतुप मेरा सेटी घू अब दो कर रहे हैं टो उसके अंडर अपना कॉंसेंट एंचेंटरेशन सेंसेृती ख सेंसरदे जय हो अधै जो भी पड़ाया हैोएalen आख सिंसेर बोलते थे कि 90 पर구요 यह सक्सेश इ जो भी पड़ाया है, रोज का रोज घर पर आके रिवाइस करना चाहिए, उसके बाद में जो पीछे का है, फिर वो करना चाहिए, सबको लगता है कि कोटा बेस्ट है, नीट और जे डबली के लिए, बट मुझे ऐसा लगता है कि मिक्स कोटा के एक्वल भी है, या फिर मिक्स बहुत स्टूडियस और डिसिप्लीन मेंटेंड है, तीसरी बात मुझे मिक्स में बहुत अच्छे लगी कि वहां कि जो टेस्टीरी से, फुल एंसे बेस्ट है और पूरे नीट लेवल की है, और आफ्टर दर टेस्ट उसका तुरंत डिसकेशन भी होता था, जिससे कि हमारे डाउट्स पूरे क्लियर हो जाए, और हम फ्रेश माइंड के साथ अपनी नेक्स्टेडिस तुरंत चालू कर सके, मैं संदीप अमृतलाजी जोशी, मेरा चोटा बेटा सुशिल संदीप जोशी, ये मिक्स कोचिंग क्लास से, उसने कोचिंग किया है नीट के लिए, तो मैं जब मेरा बड़ा लड़का टेंट पास हुआ, तो उस समय हम उसको कोचिंग का सोच रहे थे कि नीट के लिए उसको कोचिंग करवाना है करके, तो हमारे ऐसे मतलब थोड़ा सा बाहर से ऐसा मालूम कोड़ा है कि मतलब आज बहुत के भी आकवला जो है इस द बेष्ट हम कई दूसरी और कोचिंग में नहीं गया, सिधा मीक्स में गया, मीक्स जाने के बाद में हमको लगा कि नहीं बच्चे के लिए यह बेष्ट है और यह अच्छा कर सकता है, यह पहले बेटे के लिए संदीर जोशी के लिए हुआ, उसके बाद में फिर हमारा बड़ा बेट का था, उसी में ही हम साटीसफाइड रहें मीक्स के लिए सर्थ, तब जाके हमने फिर दूसरे अड़के के लिए किया, मैं जो और भी पैरेंट से इनको बोलना चाहता हूँ, दूनों बच्चों के सक्सेस के ओजे से मैं यह कहना चाहता हूँ कि मीक्स द बेष्ट, सर मैं न सब्सक्राइड दिलवाया था और वो अभी फिलाल अकोला जी अमसी में है, सेकंड डियर में है, पहले हमें मीक्स का मिला वो इतना अच्छा था सर कि हम अगर आदे रात को भी सर को देशमांडे सर को फोन कॉल करते थे, क्योंकि एक बच्चे जब बाहर गाव रहते हैं तो हम लोग जब भी उनको फोन कॉल करते थे तो हमें अटेंड करके हमें पूरी तरह से रिलाक्स करते थे और एक्शन इमीजियेट लिया जाता था, अगर हमें कुई चीज की चिलता है तो देशपांडे सर भी हमको उस चीज के लिए पूरी तरह से सपोर्ट करते थे और आप एस की टीचर हूं सर और मुझे ये प्राउड महसूस होता है कि मेरे बेटे ने जो ऑफलाइन और ओनलाइन दोनों को खुद को सेटल करके उसमें पढ़ाई की उसमें सबसे अच्छा तो हमको कोवीड-19 के वज़े से जो हम ऑनलाइन मोड पर टर्न हो गए और इतना अ क्यारी सेशन में उनके पूरे डाउड़ क्लियर किये जाते थे तो उसमें मेरे छोटी मेटे का भी इतना अच्छा म को यह था मन को साटिस्फेक्शन की वो बोरा जिद से पढ़ा ही करता था वो पुरे क्लासेस अटेंड करता था वो अपने प्लेस से हटता नहीं था कि अम कुछ connection नहीं है, उनकी connectivity हर समय बनी रही थी, आज मेरी फैमिली मेरे को support दे रही थी, आज मेरी सास मेरे साथ नहीं है, पर उनका जो हमको आशिरवाद है, और उनोंने जो सुशील के लिए efforts लिये थे, वो अवर्ननिय है, साथ-साथ मेरी जो family है, वो भी मेरे ये बहुत कुछ को operate करती थी, मैं जॉब पर थी, टीचर होने के वैसे मुझे इतना experience था, कि बच्चों को इतना pressure कभी नहीं देना चाहिए, कि वो पढ़ने के लिए मजबूर होके पढ़े, ना कभी अपने बेटे को किसी के साथ compare करना चाहिए, कि मेरा बेटा कम है और दूसरों का बच्च जादा है, उसे उसके उपर ही उसको depend रखना चाहिए, कि वो अपने ही style से पढ़े, अपने ही मर्जिय से पढ़े और अपने मर्जिय से दिमाग से ही वो सब कुछ आगे बढ़ता जाए, इतना हमने उसको free छोड़ा था, और उस चीज के लिए उसने अपने बड़े भाई क पूरा guidance लेकर के अपने आपको आज इस जगे पर इस मुकाम पर लाकर खडा किया, इसके लिए हम सभी को बहुत गर्व है, पैरेंट्स के लिए यही एक message देना चाहती हूँ, कि आप अपने बच्चों को पूरा विश्वास रखकर उनको कहीं आप मिग्स में पढ़ने भे तो यही आप अपना पूरा विश्वास रखिए कि मिग्स में देशपांडे सर और जोट सर यह दोनों भी as a parent का भी काम करते हैं, दोनों का काम इतना अच्छा है कि आप लोगों को भी उस चीज का अन्भो आएगा ही अगर आप मिग्स को चूज करोगे तो, और मेरा तो य झाल